तो हेलो गाईस कैसे आप सभी आई हो सब भींगे दोस्तों स्वागत है आपके अपने यूटिप अनर्ट टेकनिकल अतुल में मैं हूं आपका दोस्त अतुल तो आई सीटे वीडियो करते हैं स्टार्ट तो दोस्तों आप भी जिरोदा का दोस्तों कायट वरिजन उसको पर आपका pen card number तो आपको यहां पर अपना pen card number को अच्छे से fill कर देना है और दोस्तों यहां पर आप आप एमेल से या फिर SMS से जो आपका रिष्टेड एमेल है SMS के थूरू आप यहां पर पासपर्ट को रिष्ट कर सकते हैं तो मैं भी SMS के थूरू रिष्ट करना चाहता कापचा कोड तो करपचा कोड़ को यहां पर ढाल देने के बाद कर क्लिक कर trained कर वा और मेरे बॉइल कर तो आपको इस प्रोस को पूरा दिखाने वाला हूं तो बस आप वीडियो में एंट तक बने रहेगा और अगर आप चैनल पर मेरे पहली बार आ रहे हैं चैनल को निचे ला रंके सब्सक्राइब बन पर क्लिक करके कर दिएगा सब्सक्राइब साथ न लेगा बला इकन भी जि ओटीपी मेरे पास आ चुका है तो यहां पर मैं ओटीपी को डाल देता हूं ओटीपी डालने के बाद कंटीव पर क्लिक कर लेगे और कंटीव में क्लिक करने के बाद आप तो ओटीपी एंटर कर लेने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको यहां पर मिलने वाला है और यहां पर आपको reset करने का जो दूस्तों option मिल चुका है यहां पर आप पासवर्ड वो reset कर सकते हैं यहां से आप two factor pin को भी reset कर सकते हैं आगे मैं आपको पताने बाला हूँ कि आपको जो two factor pin है उसका आप क्या यूज करते हैं तो किस तरह से आपको उसका benefit यहां पर मिलने बाला है तो यहां पर पहले मैं पासवर्ड कुलशिट करूँगा तो यहां पर पासवर्ड को पहले डाल लेंगे आप पासवर्ड डालते समय आप combination को याद रखें कि आपको uppercase, lowercase और numerical and stroke actor भी आपको यहां इस पर add कर लेने हैं जिससे आपको एक strong password यहां पर बन जाएगा तो आपको मैं सीधे भी दिखाता हूँ किस तरह से आप password को बना सकते हैं एक्जामपेन आप डिस्पले पर यहां पर देख सकते हैं कि किस तरह से आप password को एकदम strong password बना सकते हैं अगर यहां पर आपको मिलता है two sector pin तो यहां पर आप six digit का pin डाल सकते हैं और password डाल लेने के बार आपको यहां पर repeat password पर एक बार किलिक कर लेना है अपना password को repeat दुवारा से बही डालना है जिससे कोई भी mistake अगर होती है तो आपको password यहां पर change नहीं हो पाएगा तो दोने देख सही से password डाल लेने के बार अब आपको डालना है two sector pin जो आपको six digit का pin होता है तो आप इससे अगर password नहीं डालते हैं तो आप यहां पर pin के दौरा भी login कर सकते हैं यह facility आपको आप में मिल जाती है और उसको यहां पर दिख सकते हैं कि सब कुछ अभी done हो चुका है तो बस हम जा करते हैं कि यहां पर user id को type करते हैं और उसके बार password को यहां पर type करते हैं और password type कर लेने के बार आपको login बटन पर type कर लेना है तो login बटन पर आप जैसे ही type करते हैं उसके बार आपको माना जाता है यहां पर आपका pin तो यहां पर pin आप जब डालते हैं तो आप यहां पर login हो जाएंगे तो मैं आपको फिर से एक बार लेके चलता हूँ वहाँ यहाँ पर आपको पहले खोल लेना है काइट को और काइट अप्रीकिशन को खोल लेने के बाद थोड़ा समय लग रहा है यहाँ पे दोस्तो काईट अप्रेशन खोल लेने के बाद अब आपको यहाँ पर अपना जो पिन बनाया है वो डाल देना है और लोग इन कर लेना है देख सकते हैं कि आप सेक्सिपली मैं लोग इन कर चुका हूं तो इस तरह से आप आराम से पासवर्ट को रिशेट कर सकते हैं दोस्तो आज की यही मेरी वीडियो वस यहीं तग अगर आपको मेरी वीडियो उच्छे लगियो तो वीडियो को भी लाइख कर दीगा साथ ही चैनल कर दोदीगा सस्क्राइब साथ माले आप बल आइकन भी दोस्तो आज के लिए बस इतना ही मिलेंगे फ़र्चे एक नई झाल वलेम…